Good morning to all of you. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है banking wallah में। I hope आप मेरी आवाज को जो है परफेक्टली सुन पा रहे होंगे और वीडियो भी क्रिस्टल क्लियर दिखाई दे रहा होगा। अगर ऐसा है तो गिव मी कॉन्फर्मेशन। मैं आपके लिए लेकर आया हूं SBI Clerk का फिलर वाला ऑप्शन, जहां पर हम जो है वर्ड्स तो सीखेंगे ही सीखेंगे, साथ में जो है कुछ बेहतरीन फिल इन the blanks के रूप में जो है ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स पर भी जो है पकड़ हम बनाने वाले हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दो अपफ्रंट, बात की टेंशन खत्म हो जाएगी, और जो है वीडियो को शेयर कर दीजिएगा जिससे कि और ऑडियंस जो है कनेक्ट हो। मेरे पास आपके साथ शेयर करने के लिए बहुत ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन भी है, तो ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, मज़े करने वाले हैं, बहुत कुछ सीखने वाले हैं, बहुत कंस्ट्रक्टिव जो है क्लास होने जा रही है। फटाफट से शुरू करते हैं। एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। Let us start this class right away. चलिए विद इन अ मिनट जो है हम शुरू करते हैं क्लास को। मैं आशा करता हूं कि जो हमने पास्ट में क्लासेस लगाई हैं, देखिए जिस दिन से मैंने SBI Clerk का कोर्स शुरू किया था, आप अगर SBI Clerk की तैयारी करें तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप IBPS के भी किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी अगर आप सिर्फ मेरी उन कोर्सेज की PDF को संभाल के रख लेंगे और उनको टाइमली प्रैक्टिस कर लेंगे तो ऑलमोस्ट जब तक आपका एग्जाम आएगा शायद ही कुछ ऐसा होगा जो मैंने कवर ना किया होगा और जो एक्सप्लेन ना किया होगा, सिर्फ प्रैक्टिस नहीं एक्सप्लेन भी किया होगा। तो वो बच्चे जो घबराते हैं एग्जाम से पहले की तैयारी है या नहीं है, तो उनके लिए बहुत सही मौका है। जब मैंने SBI Clerk का मॉक स्टार्ट का कोर्स जो है स्टार्ट किया यूट्यूब पर, वहां से लेकर अंत तक आखिरी दिन तक देख लो, everything will be covered in these particular classes. तो it will be a great learning opportunity for you अगर ज्ञान का जो है अभाव है आपके अंदर। चलिए शुरुआत करते हैं, ज्यादा समय नहीं लेते। वही रहने वाला है, पोल का ऑप्शन मैं आपके लिए लगाकर जो है वो रखूंगा। आपको ध्यान रखना है बेटा कि जो है आप जब आंसर कर रहे हो तो एक बार सोच समझ कर पूरा पढ़ने के बाद ही जो है ट्राई करिएगा। शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा ये रहा आपके सामने। चलिए let's start the class straight away. Good morning once again. Question पढ़ो जरा बढ़िया तरीके से, एक बार आंसर करो। यार मेरी हाइट छोटी होती ना, ऐसे होता ना मैं तो जब ऊपर का तुम्हें पूरा बोर्ड दिखाई देता, बोर्ड यार ढक जाता है थोड़ा सा।
चलो पढ़ते हैं जरा। The books on the shelf were arranged. अब देखो यहां तक अगर आप पढ़ोगे ना तो ज्यादातर फिट होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जब आप आगे का कॉन्टेक्स्ट जानोगे कि क्या जो है यहां पर कहने की बात हो रही है, तो यहां पर लिखा हुआ है making it difficult to find a specific title. कहा जा रहा है जो बुक्स थी ना शेल्फ पर, वो ऐसे अरेंज थी कि मुश्किल हो रहा था स्पेसिफिक टाइटल को ढूंढ पाना, राइट। अब देखो यहां पर आपके ऑप्शंस देखिए, अल्फाबेटिकली ABCD से लगाई हुई, अनमेथोडिकल, इसका मतलब होता है अनऑर्गेनाइज्ड, अनऑर्गेनाइज्ड ये आंसर हो सकता था। शर्त बस इतनी थी कि क्योंकि ये वर्ब है तो हमें यहां पर एडवर्ब चाहिए। अगर यहां पर लिखा होता ना अनमेथोडिकली तो ये शायद आंसर सही हो जाता, लेकिन अभी यहां अनमेथोडिकल लिखा है और ये एक एडजेक्टिव है तो ये पॉसिबल आंसर तो हो नहीं सकता। क्रोनोलॉजिकली का मतलब होता है सीक्वेंस में 1 2 3 4, तो भैया सीक्वेंस में अरेंज होती तो ढूंढ ही लेता बेचारा, ये भी रॉन्ग आंसर है। कैटेगोरिकली मतलब कैटेगरी वाइज, क्लास वाइज, तो भैया कैटेगरी वाइज होती तो भी क्यों दिक्कत होती। इसका जो आंसर है वो है हैपहैजर्डली। क्या है? हैपहैजर्डली। हैपहैजर्डली का मतलब होता है डिसऑर्गेनाइज्ड, मतलब इनको सही तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं किया गया, अव्यवस्थित जो है ये पड़ी हुई हैं, और यही इसका जो है राइट आंसर होने जा रहा है। याद रखेंगे। देखते हैं क्या 47.27% बच्चों का आंसर मैं राइट देख रहा हूं। बी भी 32.73% बच्चों ने जो है वो मार्क किया है। और यहां पर देखिए, यहां पर प्रॉब्लम यह है कि ये एडवर्ब्स नहीं है, अगर ये एडवर्ब्स होते तो आंसर आते। मुझे कुछ बच्चों का फीडबैक मिला, उन्होंने कहा कि सर आप लीडर बोर्ड दिखा देते हो तो क्या है कि हम अपने नाम के आने के चक्कर में ना गलत आंसर दे देते हैं, ठीक है, तो सर आप ना हर के बाद दिखाया मत करो टॉप 5 किस में है। मतलब ये मुझे लगता है ये पता क्या वाली बात हो गई, ये वाली बात हो गई <laughs> कि सर हमारे एग्जाम में नंबर नहीं आए, हमारा दिमाग ने काम नहीं किया, क्योंकि हमें जो है 11 बजे मॉक देने की आदत है और एग्जाम 9 बजे वाली शिफ्ट में हो गया था। ये इसका मतलब तो यही हुआ कि भाई हम तो 11 बजे देखे बैठे, हमारे तो 11 बजे दिमाग की बत्ती जलती है हमारी, एग्जाम वालों ने रख दिया 9 बजे। ये मनहूस लोगों से कहो 11 बजे रखे, देखो क्या धूम मचा के आएंगे एग्जाम में। ऐसे थोड़ी ना होता है भैया, अपनी सवारी स्वयं जिम्मेदार है। आप देखो आपकी लाइफ की प्रायोरिटी क्या है। ये तो वो ये सीता गीता दोनों का रिश्ता है, तुम कह रहे हो मुझे तो दोनों से ही करनी है, ऐसे थोड़ी ना चलेगा। You have to choose wisely. तो आप अपना <laughs> लॉजिक देखो, ये इसका आंसर, ये इसका सॉल्यूशन। मतलब बदलाव लाएं तो सर अपने अंदर बदलाव लाएं, सर ही में तो कमी है, सर ही तो एक नकारे आदमी बैठे हुए हैं, तुम तो सारे एकदम महान विजडम, प्रूडेंस, इंटेलिजेंस लेके बैठे हुए सारे के सारे।
राहुल, ललित भरतपुर, सुमन मीना, प्रियंका समोटा, रोजमेरी जो हैं, इनके क्या है आंसर्स राइट हैं। चलो आगे बढ़ते हैं <laughs> यार, अगला सवाल आपके लिए। चलो आगे बढ़ते हैं, next question for you guys. पढ़ो जरा, तरीका बता दें पोल का, बस ऑप्शन जो है वो टाइप कर देना एक बार। लाइव चैट में ए टाइप कर दो, बी टाइप कर दो, सी डी। ई आंसर लग रहा है तो भी ए टाइप कर देना, ई ऑप्शन है नहीं इसमें। देखो ये वाला जो सवाल है ना एग्जाम में कई बार आ चुका है, ये फिक्स प्रपोजिशन का क्वेश्चन है। अब देखो इतनी बड़ी कहानी लिखी है ना, इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप ऑप्शन में देखो, मरने की बात हो रही है, डाई की बात हो रही है। देखिए होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। अगर हमें यह दिखाना है कि सपोज करो मैंने कहा he died dash malaria, तो अगर हमें बीमारी का नाम दिखाना है, डिसीज दिखाना है, तो बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आंसर फ्रॉम आ रहा होगा, फ्रॉम सही लगता है, लेकिन आंसर क्या है, ऑफ। अगर बीमारी दी हुई है तो आप ऑफ लगाते हैं। अगर हमें बीमारी नहीं कारण बताना है, कारण मतलब एक्सर्शन, एक्सर्शन का मतलब है थकावट। अब थकावट कोई बीमारी तो नहीं है, कारण है। थकावट की वजह से शायद हार्ट अटैक आ गया होगा, थकावट की वजह से शायद आलस नाम की बीमारी हो गई होगी, ठीक है, मतलब मजाक कर रहा हूं ये तो, लेकिन कहने का मतलब है कारण बताना है तो आपने फ्रॉम लगाना होता है, ठीक है। और आप देखेंगे ये इंस्पाइट ऑफ इन वगैरह तो सब गड़बड़ है, इन दो में कंपटीशन है। अब देखो यहां पर कोविड लिखा है, कोविड is a बीमारी, तो आप यहां पर क्या लिखेंगे, डाइड ऑफ जो है, बी जो है आपका राइट आंसर रहेगा, बी जो है आपका क्या रहेगा, राइट आंसर रहेगा। इसको ही आपको क्लिक करना चाहिए था। चलिए देख रहा हूं 63.96% बच्चों ने जो है एकदम राइट आंसर दिया है। विष्णु, राहुल, रेशमी, मोनिका, कृष्णा, ये जो है इनका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question for you guys, एक सेकेंड, चलो आंसर करो भाई।
चलिए I think आपने कर लिया होगा। देखिए यहां पर क्या लिखा हुआ है, despite facing numerous setbacks she remained dash in her pursuit of success. कहा जा रहा है कई बार सेटबैक्स यानी नाकामी मिलने के बावजूद भी वो कैसी रही, अपनी सफलता की जो राह थी, जो परस्यूट थी, उसमें डैश रही। अब इनडिफरेंट का मतलब होता है अनकंसर्न्ड, फर्क ही ना पड़ना, कि भैया उसे फर्क ही ना पड़ा। तो इस बात को अगर आप देखोगे कोई लॉजिक बिठाती नहीं है ये बात। अनकंसर्न्ड इसका मीनिंग होता है। पैसिमिस्टिक का मतलब निराशावादी होता है। आपको पता है यहां पर पॉजिटिव वर्ड आएगा क्योंकि वह डिस्पाइट लगा हुआ है, तो आपको पता है कि पैसिमिस्टिक, निराशावादी is a wrong, obviously बात है, गलत है, ठीक है। अब यहां पर देखिए तीन ऑप्शन दिए हैं, टेनेशियस, एफेमरली और तीसरा दिया कॉम्प्लेसेंट। क्या दिया है? कॉम्प्लेसेंट। अब देखो ये ऑप्शन का भी आंसर हो नहीं सकता क्योंकि यहां पर हमें एडजेक्टिव की रिक्वायरमेंट है। किसकी रिक्वायरमेंट है? एडजेक्टिव की। तो इसको मैं हटा देता हूं। अगला वर्ड है कॉम्प्लेसेंट और टेनेशियस। टेनेशियस का मतलब होता है जो क्या रहे, जो जिद पर अड़ा रहे, बार बार प्रयास करता रहे, किसी चीज को लेकर जिद पकड़ ले। स्टबन का सिनोनिम होता है, बार बार प्रयास करता रहे। तो यहां पर जो राइट आंसर आएगा वो सी जो है वो एब्सोल्युटली राइट आंसर है। ये वर्ड जो है लास्ट ईयर एसबीआई में ही पूछा गया था, इसीलिए याद रखेंगे। अगला वर्ड लास्ट आप देख रहे हैं वर्ड है कॉम्प्लेसेंट। कॉम्प्लेसेंट का मतलब होता है कैजुअल। क्या मतलब होता है? कैजुअल। तो सी जो है इसका राइट आंसर रहने वाला है। देखते हैं 50% बच्चों ने जो है राइट आंसर दिया है। अब देखिए Rahul, agriculture lover, Kim Jong Un, Jassu और शिवांगी सिंह ये राइट आंसर दे रहे हैं। देखो जिन बच्चों ने बी आंसर दिया है 31.25, उन्होंने डिस्पाइट का मतलब ही नहीं समझा। डिस्पाइट के साथ हम कॉन्ट्रास्ट दिखाते हैं। कहा जा रहा है कि इतने सारी परेशानियां आने के बावजूद, तो तुम्हें ऑपोजिट बात बोलनी पड़ेगी, परेशानियां आने के बावजूद वो क्या रही, अपनी सफलता में डैश रही। तो तुम्हें कम से कम ये तो सोचना चाहिए था कि यहां पॉजिटिव वर्ड आएगा। और सुबह अगर तुम 8 बजे एडिटोरियल लगाते हो, हर दूसरे दिन तुम्हें पेसिमिस्टिक टोन का ऑप्शन देता हूं, तो ये मैं मान नहीं सकता कि तुम्हें मीनिंग ना पता हो। इंडिफरेंट का भी ऑप्शन हर दूसरे दिन देता हूं, तो आपको पता है कि ए और बी की तो संभावना ही नहीं है। टेनेशियस जो है इसका राइट आंसर रहेगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, अच्छे से पढ़ के आंसर दीजिएगा। नहीं, मीनिंग चेक करो यार, मीनिंग चेक करे बिना काम नहीं चलेगा। You will have to check the meaning.
देखिए बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत ही कॉमन, एग्जामिनेशन में कई बार आया है, लेकिन कंफ्यूजिंग भी बहुत है। और मुझे ऐसा लगता है, मेरी पर्सनल फीलिंग है कि बच्चों ने जो ज्यादातर बच्चों ने आंसर दिया होगा ना, वो ऑप्शन नंबर बी होगा, क्योंकि जब मैं पढ़ाता हूं तो यही क्लास में भी आंसर यही आता है। 2 और 4 जो है वो आंसर होगा इसका। पहले मैं चेक कर लेता हूं, ठीक है। इसका जो आंसर है ना वो क्या है, इसका जो आंसर है वो है A option. A option is the right answer. देख लेते हैं कितने लोगों ने दिया है, फिर इसको समझेंगे एक बार। 4% लोगों ने जो है सिर्फ राइट आंसर दिया है। बी जो है 90.64% बच्चों ने दिया है, ठीक है। आप इस बात को समझिएगा और ध्यान से सुनिएगा। देखिए जब हम रेफर वर्ड यूज करते हैं तो रेफर के साथ टू लगाते हैं, ये आप सभी को पता है। We refer to a certain thing, ठीक है, we refer to a certain thing. याद रखें, अगर मैं कहूं something is essential, something is essential, तो जो एसेंशियल वर्ड है, स्पेशली अगर इसके साथ स्टेट वर्ब लगाए, जनरली स्टेट वर्ब ही लगा होता है, आपको इसके साथ हमेशा याद रखना है फिक्स प्रपोजिशन टू आता है। It is essential to your life, for your life नहीं, टू your life. मैं आपको एक सिंपल सा तरीका बताता हूं, अच्छा कॉन्सेप्ट है ये कि अगर आप एसेंशियल वर्ड के साथ जो है स्टेट वर्ब लगा देखें, इज हो गया, वॉज हो गया, वर हो गया, ठीक है, इसके अलावा बाकी भी होते हैं, बी हो गया, बिन हो गया, तो आपको हमेशा क्या लगाना पड़ता है, आपको जो है वो लगाना पड़ता है टू जो है प्रपोजिशन की तरह यूज करना पड़ता है। ये एग्जामिनेशन में सेम पैटर्न पर सवाल कई बार आया है, एक ये सवाल कई बार आया है और एक दूसरा वो तो बहुत कॉमन हो चुका है, वो आपको पता ही होगा। वो सवाल बार बार ये आता है कि I prefer tea than coffee. ये तो आपने कई बार देखा होगा कि जो सवाल है, जो वर्ड है प्रेफर, उसके साथ then नहीं आता, उसके साथ हम क्या यूज करते हैं, टू यूज करते हैं। तो प्रेफर और एसेंशियल दोनों शब्दों को ध्यान में रखिएगा और इसको याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं। एग्जाम में बच्चे बहुत गलती करते हैं यहां पर। क्लियर है? देखता हूं, Sushil, agriculture lover, Tanu Mishra, mascot, Shubham एकदम राइट आंसर दिया है, बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया, जिन्होंने इसका राइट आंसर दिया। अगला सवाल आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। चलिए देखिए मेरा मकसद आपको वही कराना है जो मुझे पता है कि आप एग्जाम में गलत करके आओगे। अगर मैं आपको सिखाऊंगा नहीं तो आप पक्का गलत करके आओगे। अगर मैं आपको यहाँ पर कराने लग जाऊं कि अच्छा बताओ she is, आगे ING आएगा या फर्स्ट फॉर्म आएगा, तो यार ये तो तुम्हें पता ही है ना, ये सारी बकवास बातें तो तुम जानते ही हो। ऐसा नहीं है कि ऐसे सवाल नहीं आते हैं, ऐसे भी 2-3 सवाल आएंगे आपके पास, लेकिन अगर मैं उन्हीं पर फोकस करूंगा तो जहां तुम गड़बड़ कर रहे हो वो कैसे करोगे। मेरा मकसद इस क्लास में तुम्हारा इंप्रूवमेंट लाना है, तुम्हें खुश करना थोड़ी ना है। तो इसीलिए मैं उन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करता हूं जहां पर मुझे लगता है कि आप गलती करके आओगे एग्जाम में। जो पहले से पता है उसके बारे में क्या बात करना। अब देखिए यहां पर लिखा हुआ है the renowned author known for his dash output consistently delivers thought provoking novels that captivate readers around the world. ऐसे सवालों में देखिए स्पेसिफिकली जहां पर आपको एडजेक्टिव एज अ ऑप्शंस मिलते हैं, तो वहां पर ऐसे सवालों में, क्योंकि जो क्वालिटीज होती हैं वो पॉजिटिव भी होती हैं, नेगेटिव भी होती हैं। बाकी वर्ब तो पॉजिटिव नेगेटिव होते नहीं है, नाउन नेगेटिव पॉजिटिव होते नहीं है, एडजेक्टिव्स नेगेटिव पॉजिटिव होते हैं, अच्छी क्वालिटीज भी होती हैं, बुरी क्वालिटीज भी होती हैं। तो जब फिलर का सवाल आता है ना एडजेक्टिव से, तो हमेशा याद रखिए कि कॉन्टेक्स्ट बहुत मैटर करता है कि बात के आगे पीछे क्या लिखा हुआ है। स्पेशली एडजेक्टिव वाले ब्लैंक्स में तो बहुत मैटर करता है। अगर आप इस क्वेश्चन को समझेंगे, अगर आप इस क्वेश्चन को समझेंगे तो आपको यह भी पता चलेगा बेटा, जरा गौर से देखिएगा कि यहां पर क्या कहा जा रहा है। जो रिनोन्ड ऑथर था वो जाना जाता था अपने डैश आउटपुट के लिए। अभी हमें नहीं पता कि यहां पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, लेकिन जैसे ही आगे पढ़ेंगे, consistently delivers thought provoking novels, वो हमेशा ऐसे नॉवेल्स बनाता है जिस पर आप सोचने पर मजबूर हो जाते हो। That captivate, जो अपने रीडर्स को मंत्रमुग्ध कर देता है। तो इस कैप्टिवेट का मतलब मंत्रमुग्ध करना होता है। तो आपको पता है यहां पर हमें पॉजिटिव वर्ड चाहिए। देखो स्कैंट का मतलब होता है लिटिल, कम, या आ लिटिल बोल सकते हैं। स्पोरेडिक का मतलब होता है छिटपुट, छोटा मोटा, ठीक है। मीगर का भी मतलब क्या होता है, लेस या लिटिल होता है। इनएडिक्वेट का भी मतलब लेस और लिटिल होता है। अकेला एक वर्ड है प्रोलिफिक, अकेला एक वर्ड है प्रोलिफिक जिसका पॉजिटिव मीनिंग है। कई बार ये एग्जामिनेशन में भी जो है पूछा जा चुका है, ठीक है। प्रोलिफिक का मतलब होता है बढ़ता हुआ, इंक्रीज होता हुआ, ठीक है, एक्सेप्शनल जो है पॉजिटिव सेंस में यूज करते हैं। तो यहां पर जो है prolific will be the right answer to this question, ठीक है। देखते हैं कितनों ने आंसर दिया है। सी जो है 63% आंसर दे रहे हैं। राहुल SKZ BTS, Aradhya, Manish और कृष्णा यादव जो हैं उनके आंसर्स एकदम क्या हैं, एकदम परफेक्ट हैं। ठीक है, ये जो वर्ड है स्पोरेडिक, इसका भी मतलब छिटपुट होता है, कभी कभी होता है, अकेजनल बोल सकते हैं इसको इंग्लिश में। याद रखें, जब मैं कोई सवाल का आपको आंसर दे रहा हूं तो सिर्फ जो आंसर है उस पर फोकस ना करें, बाकी जो वर्ड्स हैं जो गलत हो रहे हैं उनके मीनिंग भी याद रखें। ये सारे ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं फॉर your exam. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अगला सवाल आप लोगों के लिए, चलिए शुरुआत करते हैं। बताइए जरा क्या पॉसिबल आंसर हो सकता है। रीडिंग स्किल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, स्पेशली fillers के क्वेश्चंस में बहुत ज्यादा। चलो ये आसान है वैसे तो। देखिए क्या कहा जा रहा है, the chefs. अब देखिए यहां पर भी एडजेक्टिव आ रहा है, तो यहां पे जब तक कॉन्टेक्स्ट नहीं समझेंगे ना पता नहीं चलेगा। The chef's dash skills in the kitchen were evident. Evident मतलब जाहिर तौर पर थी। एज ही फ्लॉलेसली, फ्लॉलेसली का मतलब है बिना किसी कमी के। प्रिपेयर्ड ए गॉर्मे मील, एक ऐसी बढ़िया सी मील बनाई जिससे जो पैट्रन्स है, खाने वाले हैं, रेविंग अबाउट, वो तारीफ कर रहे थे डाइनिंग एक्सपीरियंस के अंदर, मजा आया खाने में। कैसा वर्ड चाहिए? पॉजिटिव। नॉविस का मतलब होता है न्यू, एडिक्वेट का मतलब होता है सफिशिएंट, ठीक है। कंज्यूमेट का मतलब होता है जिसके अंदर कला हो किसी काम के करने की, जो पूरी तरह से स्किल्ड हो, मतलब पूरी तरह से क्या हो, किसी फील्ड का माहिर जो होता है ना उसको कहते हैं। मीडियोकर का मतलब होता है एवरेज, क्या होता है? एवरेज। और कॉम्पिटेंट अगर कोई है, कॉम्पिटेंट का मतलब है दूसरों से जो आगे रहता है, दूसरों से आगे रहता है, दूसरों से अहेड रहता है। इसका राइट आंसर है कंज्यूमेट। याद रखिए जब भी स्किल्स की बात होगी तो जो कला है, स्किल है, उसके लिए अच्छी क्वालिटी दिखाने के लिए हमेशा कंज्यूमेट शब्द का यूज किया जाता है। एग्जाम में कई कई बार जो है ये वर्ड बार बार हमें देखने के लिए मिला है, और क्योंकि बार बार रिपीट होता है इसीलिए मैंने आज के क्लास में भी इसको डाला हुआ है ताकि आप जो है सही से आंसर कर पाए। 26.88% जो है वो बच्चे राइट आंसर कर रहे हैं। प्रियांशी, गुरु, शिवांगी, अंत ही आरंभ है, और अभिलाषा जो है वो भी एकदम राइट आंसर दे रहे हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। कॉम्पिटेंट का मतलब सूटेबल हो सकता है एक तरीके से, suitable can be the right synonym of the word competent. याद रखेंगे सारे ही वर्ड्स इंपॉर्टेंट हैं। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर you, अच्छे से सोचकर आंसर देना, बढ़िया सवाल है, अच्छा कॉन्सेप्ट है ये, पिछले साल आया था एग्जाम में।
अब देखो ये बहुत बढ़िया सवाल है, जो बच्चे मुझसे पेड बैच में पढ़ते हैं उनको तो मैं करवाता हूं ये वाला कॉन्सेप्ट, उनको पता होगा। आज मैं आप लोगों को भी सिखाता हूं जो बच्चे पेड बैच का हिस्सा नहीं है, जरा समझो एक बार। देखो यहां पर कहा जा रहा है dash got divorce and marriage dash. मान लो अगर मैं कहूं कि मान लो राम और श्याम है, राम और श्याम क्यों डिवोर्स होंगे, राम और सीता है, राम और सीता जो है वो डिवोर्स हो गया उनका, और फिर अगर डिवोर्स हो ही गया तो फिर एंड मैरिड, फिर दोबारा से शादी हो गई, इस बात का कोई लॉजिक नहीं है। तो अगर हम पहला ऑप्शन देखें the actor and actress, देखो ये तो आप देखोगे पहला ऑप्शन देख के ही गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आप जानते हैं जब दो अलग अलग लोगों की बात होती है तो वो एंड से समान बनाए जाते हैं। तो अगर यहां पर the actor लिखा है तो यहां पर the actress लिखा होना चाहिए था, वरना तो कोई लॉजिक ही नहीं है। एक्टर और एक्ट्रेस अलग अलग लोग हैं, तो हमें पता है कि ये ऑप्शन क्या है, गलत हो गया। ठीक है, अब यहां पर देखिए the actor and the actress, ठीक है, ये एकदम सही लिखा है। अब दो लोग हैं तो ईच अदर भी लिखा है। अभी मैं यहां क्वेश्चन मार्क लगा देता हूं, यहां पर भी the actor and the actress लिखा है, यहां पर भी ईच अदर लिखा है, यहां पर भी मैं क्वेश्चन मार्क लगा देता हूं। यहां पर देखिए the actor and the actress लिखा है, the actress and the actor and the actress got divorce and married nobody, इस बात का तो कोई लॉजिक ही नहीं है। अब यहां पर देखिए, यहां पर भी सेम प्रॉब्लम है जो पहले वाले में, यहां पर एक्ट्रेस से पहले तो दा लगाया है लेकिन एक्टर से पहले नहीं लगाया। अब यहां पर जो है हमारे पास दो ऑप्शंस बचते हैं, जरा समझते हैं। सपोज करिए मैंने कहा कि Ram and Sita got divorced, इसका मतलब क्या है कि राम और सीता हस्बैंड वाइफ थे, राम का सीता से डिवोर्स हो गया, यह मतलब है दोनों अलग अलग हो गए। तो अगर मैं यहां पर लिख दूं एंड मैरिड ईच अदर, तो यह दुनिया का सबसे वाहियात सेंटेंस हो जाएगा कि राम और सीता का डिवोर्स हो गया और उन्होंने एक दूसरे से शादी कर ली, शादी शादी खेल रहे थे वो, तो ये तो गलत आंसर है। लेकिन अगर मैं ऐसे कहूं कि both Ram and Sita got divorced and married each other, इसका मतलब क्या है? बोथ का मतलब है दोनों, यानी राम का भी डिवोर्स हुआ और सीता का भी डिवोर्स हुआ और फिर इन्होंने एक दूसरे से शादी कर ली। मतलब क्या है, राम की किसी से शादी हो रखी होगी पहले, मान लेते हैं ए से हो रखी थी, सीता की किसी और से हो रखी थी बी से, तो इन्होंने आपस में डिवोर्स लिया, इन्होंने आपस में डिवोर्स लिया और एक दूसरे से जो है ये शादी कर ली। ये यहां पर कहने की जो है कोशिश की जा रही है। जब हम किसी चीज से किसी चीज के पहले बोथ लगाते हैं तो क्या होता है उस बोथ को लगाने से कि वो दोनों जो है वो सेपरेटली टैकल किए जाने लगते हैं। बोथ the actor, actor अलग है, एक्ट्रेस क्या है, अलग है। तो अगर इनका डिवोर्स हुआ है तो एक्टर का अलग हुआ है, एक्ट्रेस का अलग हुआ है, और फिर इन्होंने एक दूसरे से जो है शादी कर ली है। ये यहां पर कहा जा रहा है। मेंस एग्जाम में ये सवाल पूछा गया था और बच्चों के तो तोते उड़ गए थे, इसको देखते ही समझ ही नहीं आ रहा था क्या है। सी आंसर जो है इसका क्या है, राइट आंसर है, याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। देखते हैं कितने लोगों ने सही किया है। 26.14% बच्चों ने Dakshita, RN agriculture lover, Shivangi Singh, agro knowledge और जितेंद्र महाराणा जो हैं, इनके आंसर एकदम राइट है। बहुत बढ़िया, जो आंसर दे पाए, जो नहीं दे पाए उनको सीखना चाहिए। मैं आपको क्या समझाने की जो है कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हर क्लास के बाद लगना चाहिए यार कि आज क्लास ना मैं कुछ सिर्फ सॉल्व नहीं करके आया हूं, मैं सीख कर आया हूं, और जो सीख कर आया हूं ना वो एग्जाम में काम आएगा। ये फीलिंग ही आपको रोज क्लास में आने पर मजबूर करेगी और आपको बेटर भी करेगी इन टर्म्स ऑफ एग्जामिनेशन। चलिए अगला सवाल आपके सामने ये रहा, बढ़िया क्वेश्चन है ये भी। कुछ वर्ड्स तो आपको बहुत क्लियर होंगे यहां पर। देखो जो वर्ड है एफ्लुएंस, इसका मतलब भी वेल्थ होता है। ऑपुलेंस, इसका भी मतलब वेल्थ होता है, ठीक है, पैसा, रुपया, रोकड़ा सब वेल्थ होता है इसका मतलब, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी का भी मतलब अमीरी होता है, जब आपके पास सारी रिसोर्सेज होती हैं तो इसको भी हम वेल्थ कह सकते हैं एक तरीके से। एबंडेंस का मतलब ये होता है मोर देन इनफ, जितना जरूरत है उससे ज्यादा होना, तो ये भी एक पॉजिटिव ही वर्ड है। अब देखिए यहां पर अगर हम सेंटेंस को पढ़े, the philanthropist जो है उसने, फिलेंथ्रोपिस्ट का मतलब होता है जो लोग मानवता के लिए काम करते हैं, इंसानों की भलाई के लिए काम करते हैं। कहा जा रहा है the philanthropist dedicated their life to alleviating, है फिलेंथ्रोपिस्ट आना चाहिए, dedicated their life to alleviating the suffering caused by the, alleviate करने का मतलब है खत्म करना। क्या खत्म करना? सफरिंग, जो दर्द है, जो पेन है, जो होती है किससे? कॉज्ड बाय, वो दर्द वो पेन जो किससे होता है? परवेसिव, मतलब परेशान करने वाला। क्या पॉजिटिव तो नहीं आ सकता? अमीर होने से किसको दर्द होता है? दर्द किससे होता है? पेन्योरी से दर्द होता है। किससे दर्द होता है? पेन्योरी जो वर्ड है उससे दर्द होता है। पेन्योरी दो तरीके से यूज किया जाता है, एक तो मिजरी, पेन, और एक गरीबी के लिए भी यूज किया जाता है। जब आप क्या होते हैं, गरीब होते हैं, उसके लिए भी जो है ये वर्ड यूज किया जाता है। तो हमें अगर इतना भी पता होता कि नेगेटिव वर्ड चाहिए तो हम बड़े आसानी से जो है आंसर कर सकते हैं। सी जो है इसका राइट आंसर है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है एग्जाम के लिए। चलिए देखते हैं 23.75% बच्चों ने, देखिए मैं देख रहा हूं 52.5% बच्चे बी ऑप्शन को क्लिक कर रहे हैं। मैं ये मान नहीं सकता कि प्रॉस्पेरिटी का मीनिंग पता नहीं होगा कि प्रॉस्पेरिटी एक बढ़िया चीज होती है। अगर आपको इतना भी पता है ना तो भी आप कभी बी ऑप्शन टाइप नहीं करेंगे। अगर आप इसको पढ़ रहे हैं कि एलिविएट किया जा रहा है दर्द को, ठीक है, दर्द किससे कॉज होगा, कॉज का मतलब कारण, दर्द का कारण क्या होगा, प्रॉस्पेरिटी होगी। भैया प्रॉस्पेरिटी कौन से दर्द का कारण होती है, गरीबी जरूर हो सकती है। तो सी जो है वो राइट आंसर है। कॉन्टेक्स्ट को समझिए, जल्दीबाजी मत करिए। राहुल, अमीषा अंत ही आरंभ है, कृष्णा और बाल मुकुंद के जो है आंसर एकदम राइट है, ठीक है। अच्छे से पढ़कर दिमाग लगाकर आंसर करो, क्योंकि जो आदत तुम्हारे एग्जाम की है वो आदत अभी बनेगी, यहीं पर बनेगी। जैसी बन गई फिर छूटती नहीं है। आपने देखा ना, अगर सुट्टा लगाने की पड़ गई ना तो छूटने में ना दादी नानी याद आ जाती है। तो अगर तुम्हें यहां पर भी आदत पड़ गई ना फट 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 आंसर देने की बिना लॉजिक लगाए, तो वो आदत एग्जाम में भी तुम्हारे साथ ही जाएगी। इस बात को याद रखना। चलो अगला सवाल आपके लिए ये रहा, देखते हैं भैया क्या आंसर देते हैं बच्चे। चलो, I admire the person dash they say can face any challenge valiantly। मैं उस आदमी को पसंद करता हूं जो कोई भी चैलेंज वैलिएंटली फेस कर ले। अब यहाँ पे ऑप्शन देख रहे हो ना, देखो विच तो लगता है चीजों के लिए, हुज का कोई लॉजिक नहीं है, दैट भी नहीं लगेगा। यहाँ पर जंग है किसमें, हु और हुम में जंग है कि हु लगाया जाए हुम लगाया जाए। अगर तुम्हें पता है who subject होता है और हुम ऑब्जेक्ट होता है तो तुम काम कर सकते हो। अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें बेसिक पता होना चाहिए लैंग्वेज का। लैंग्वेज का बेसिक है कि कोई भी वाक्य अगर लिखा जाएगा तो उसमें सब्जेक्ट जो है वो वर्ब के बराबर होगा। अगर कंजंक्शन नहीं है तो सब्जेक्ट किसके बराबर होगा, वर्ब के बराबर होगा। अगर ये बात तुम समझ जाओगे तो तुम आंसर दे पाओगे। जैसे आई तुम्हारा सब्जेक्ट है, एडमायर तुम्हारा वर्ब है, वर्ब के बाद तो ऑब्जेक्ट आते हैं तो इसको एक्सक्लूड कर देते हैं। ये रहा सब्जेक्ट, ये रहा वर्ब, इन्होंने अपना परिवार बना लिया, छोटा परिवार सुखी परिवार, इनका कहानी हो गया खत्म यहां पर। अब आप ब्लैंक के बाद देखो, दे आपका सब्जेक्ट है, से आपका वर्ब है, इन्होंने भी अपना परिवार बना लिया, कहानी हो गई खत्म, सब्जेक्ट हो गया वर्ब के बराबर। अब आपने देखा आपने क्या देखा? आपको दिखाई दे रहा है एक और वर्ब, can face. क्या दिखाई दे रहा है? एक और वर्ब आपको दिखाई दे रहा है, can face. Can face क्या है? वर्ब है। अब क्या हुआ देखो, एक वर्ब ये रहा, एक वर्ब ये रहा, एक वर्ब ये रहा, टोटल वर्ब कितने हो गए? तीन। अब सब्जेक्ट देखो, एक सब्जेक्ट ये रहा, ये तो वर्ब के बाद आया तो ऑब्जेक्ट होगा, उड़ाओ इसको। एक सब्जेक्ट ये रहा, सब्जेक्ट कितने हो गए? दो। दो सब्जेक्ट है, तीन वर्ब है, क्या हो जाएंगे? नहीं। जरूरत किसकी है हमें? सब्जेक्ट की। जैसे ही मैं सब्जेक्ट लगाऊंगा, सब्जेक्ट कितने हो जाएंगे? तीन। सब्जेक्ट क्या है? हु है, हु लगाऊंगा, सेंटेंस क्या हो जाएगा? सही। क्या लगाऊंगा? हु। और यहां पर जिन बच्चों ने who answer किया है, मैं बताऊं क्यों आंसर किया है? क्योंकि तुमने रट्टा मारा हुआ है और तुम्हारे टीचर ने, तुम्हारी किताब ने तुमसे रट्टा मरवाया। वो रट्टा क्या है मैं बता देता हूं। ज्यादातर किताबें पढ़वाती हैं, वो कहती हैं, वो क्या कहती हैं? वो कहती हैं कि अगर तुम्हें बाद में ब्लैंक, बाद में नाउन या प्रोनाउन दिखाई दे रहा है, बाद में नाउन या प्रोनाउन दिखाई दे रहा है तो वहां पर हुम लगा देना। ये कहते हैं तुम्हें, बाद में नाउन या प्रोनाउन दिख रहा है तो हुम लगा देना। यहां पे बाद में नाउन प्रोनाउन दिख रहा है लेकिन आंसर है हुम, आंसर है हु। सही करने का सिर्फ एक तरीका, count the subjects, count the verbs. अगर बराबर है तो हुम लगा देना, अगर सब्जेक्ट कम है तो हु लगा देना। इसके अलावा कोई तरीका नहीं है। ये रूल वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आता, बैंकिंग में नहीं पूछा जाता। ये क्लियर होना चाहिए, आप सभी को क्लियर होना चाहिए। I hope clear होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पे। Next question for you guys, इसका आंसर क्या है? हु जो है इसका राइट आंसर है। 33.92% बच्चों ने राइट आंसर दिया है। राहुल, वेद प्रकाश, भुयान, कृष्णा और अनुराग और संध्या जो है एकदम राइट आंसर जो है वो दे रही हैं। बहुत बढ़िया। चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पर। Next question for you guys, पढ़ो जरा, करो सॉल्व एक बार, 30 सेकंड दे रहा हूं, टाइमर शुरू हो जाए तब करना। चलो दो आंसर। देखो लीजर का मतलब क्या हो गया? रेस्ट। रिपोज का भी मतलब रेस्ट होता है, रेस्टिंग हो गया, आराम करना हो गया, ठीक है। कंफर्ट का भी मतलब रेस्ट हो गया। ईज का मतलब जानते हो क्या होता है? किसी काम को आसान करना होता है। ईज का मतलब क्या होता है? किसी काम को आसान करना होता है। वर्ड है ट्रेवल, ट्रेवल का मतलब होता है एगनी, दर्द, पेन, पीड़ा, ठीक है, डिस्ट्रेस।
नेगेटिव वर्ड कौन सा है? ट्रेवेल जो है वो नेगेटिव वर्ड है। अब देखो, after years of and overcoming myriad challenges, यानी जो बड़े बड़े चैलेंजेस थे उनको ओवरकम किया है। तो यहां पर ये माइनस मीनिंग दे रहा है, चैलेंजेस की बात हो रही है, तो यहां पर भी माइनस वर्ड चाहिए क्योंकि एंड से जुड़ा हुआ है। तो यहां पर ट्रैवेल जो है वही राइट आंसर आएगा। अगर आपको कंजंक्शन के बेसिक पता है, आगे आप नहीं भी पढ़ेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यहां पर इसके सिमिलर वर्ड आएगा, ये हमें पता होना चाहिए। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट पे। एरर कहां पर है? सी पार्ट में जो है वो एरर है। 76.67 Guru, Rahul, Ayush, RN agriculture lover, Priyanshi Trivedi, AG Shiksha. चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं अगले सवाल पर। Next question for you guys, पढ़िए जरा, आंसर करिए, 30 ही सेकंड दूंगा मैं आपको। देखो फिर देखिए क्या आ गए, एडजेक्टिव्स आ गए। एडजेक्टिव्स आते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सेंटेंस का भाव जानते हैं कि भैया ये पॉजिटिव बात है कि नेगेटिव बात है, क्या कहा जा रहा है। पढ़ो जरा एक बार। The artist dash technique and dash use of colours in the masterpiece earned acclaim. Acclaim का मतलब क्या होता है? तारीफ, from critics and art enthusiast alike. यानी हमें यहां पॉजिटिव वर्ड चाहिए। उसकी टेक्निक कैसी रही होगी? पॉजिटिव। पेडेस्ट्रियन का मतलब होता है लो लेवल की। वैसे तो पेडेस्ट्रियन जो पैदल चलते हैं उनको कहते हैं, लेकिन अगर मैं कहूं कि तुम्हारी स्किल पेडेस्ट्रियन है तो इसका मतलब लो लेवल की स्किल है। क्या है? लो लेवल जो है उसकी स्किल है, याद रखेंगे। मंडेन का मतलब होता है एवरीडे, कॉमन, ठीक है। इनोवेटिव का मतलब आप सारे जानते हैं। ड्रैब का मतलब होता है डल। ड्रैब का मतलब क्या होता है? डल। यहां पर इनोवेटिव आ सकता था, लेकिन यहां पर डल यूज ऑफ कलर्स नहीं आ सकता, ठीक है। प्रोफिशिएंट का मतलब क्या होता है? अगर किसी के पास प्रोफिशिएंट स्किल है तो इसका मतलब है अच्छे लेवल की स्किल है, अच्छी हाई स्किल है, कंज्यूमेट का ये सिनोनिम बन सकता है। तो आप देखिए, और ऑस्टेंटेशियस का मतलब होता है खुलकर इस्तेमाल करना, ओपनली लाउडली इस्तेमाल करना। तो यहां पर जो राइट आंसर है वो सी जो है इसका राइट आंसर है। कहा जा रहा है उसकी टेक्निक जो है प्रोफिशिएंट है और जो कलर्स है उसने जाहिर करके खुलकर जो है वो जाहिर किए हैं। C is the right answer. देखते हैं कितने लोगों ने राइट आंसर दिया है। 36.36% बच्चों ने, आयुष, अभिलाषा, मोनिका, प्रियांशी और आशीष जो हैं वो इसके राइट आंसर जो है वो दे रहे हैं। चलिए, ट्रिवियल का मतलब होता है मामूली, अनइम्पोर्टेंट।
वाइब्रेंट का मतलब होता है फील्ड विद एनर्जी, एनर्जेटिक बोल सकते हैं। एग्जाम्पलरी का मतलब बेस्ट एग्जाम्पल होता है, परफेक्ट भी बोल सकते हैं। अगर किसी के पास कोई एग्जाम्पलरी स्किल है तो उसको हम परफेक्ट बोल सकते हैं। क्वाइसिएंट क्वाइट से बना हुआ है तो इसका मतलब होता है इनएक्टिव। क्या मतलब होता है? इनएक्टिव, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, पढ़िए जरा एक बार इसको। देखिए आपको जब आप दूसरे ब्लैंक को देखेंगे ना तो पहले तो आपको पता चलेगा कि ये सेंटेंस पॉजिटिव है, अगर आप पढ़ लेंगे तो। फिर आप दूसरे ब्लैंक को देखेंगे तो पॉजिटिव वर्ड चाहिए। हैपहैजर्ड अभी अभी करा कर आए हूं, अनऑर्गेनाइज्ड होता है, ठीक है। अनसिस्टमेटिक अनऑर्गेनाइज्ड होता है। प्रिकेरियस, प्रिकेरियस का मतलब डेंजरस होता है। सुबह आज के एडिटोरियल में करवाया था मैंने ये वाला शब्द, अगर आपको याद है तो। इरेटिक का मतलब क्या होता है? लगातार, ठीक है। इसका जो राइट आंसर है वो है बी ऑप्शन, पायनियरिंग और रिगरस। किसी का रिसर्च क्या हो सकती है? पायनियरिंग हो सकती है, यानी बेस्ट हो सकती है उसके फील्ड में। बी जो है इसका राइट आंसर है। 78.91% बच्चों ने, Ayush, Manish, students hub, Priyanshi, RN agriculture lover, Shanya जो है टॉप 6 में आंसर दे रहे हैं। चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, जरा गौर से देखिएगा, आंसर करिए जरा इसको। देखो आंसर तो मैं अभी बताऊंगा, लेकिन पहले एक बात कहना चाहता हूं। देखो आपको पता है 12 बजे जो है जूम पर सेशन है, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कल मैंने इस बारे में सेशन लगाया था। मुझे तो यार अपने स्टूडेंट्स चाहिए उस सेशन में, तो भैया कैसे भी आओ वो तुम्हारा टेंशन है, लेकिन तुम आओ उस सेशन में, सवाल जवाब करने हैं मुझे, मेरे बच्चे मुझसे सवाल पूछते हुए चाहिए वहां पर। तो भैया डेडिकेशन दिखाना, आ जाना। कहाँ पर मिलेगा एक बार बता देता हूँ, फिर उसका आंसर तो मैं बता दूंगा। अबे लगाई नहीं क्या मैंने स्लाइड? लगाई तो होगी। अभी काफी क्वेश्चंस बचे हैं, रुक जाओ जरा एक मिनट। देखो प्रिपरेशन यहां पर गए और यहां पर गए।
हो गया?
Cadbury, sir. How far will you go?
चलो कैडबरी का ऐड देख लो तुम थोड़ी देर। कहाँ गया लाइव? देखो ये रहा, ये लगा हुआ है सेशन, ठीक है। एक बार मैं बता देता हूँ, जरा रुक जाओ जरा 2 मिनट, ठीक है। 12 बजे से ये लाइव होगा। लिंक में तुम देखोगे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ये जो नीचे वाला लिंक दिख रहा है ना HTTPS, ये जूम का लिंक है। तो तुम दो काम करोगे, देखो ये जूम खुल गया, मैंने लिंक पर क्लिक किया, जूम खुल गया। तो तुम एक तो इस पर क्लिक कर लेना, और तुम ऑब्वियसली बात है स्क्रीन पर भी आओगे अगर तुमसे सवाल पूछा जाएगा, तो कोशिश करना अगर दूसरा मोबाइल है घर में तो उससे यूट्यूब पर चला लेना, ठीक है, तो तुम खुद को दिख भी जाओगे, क्लियर है। बट ये जो है सेशन आपने अटेंड करना है। 12 बजे हम क्लास को खत्म करेंगे और डायरेक्ट वहीं पे ज्वाइन करेंगे एक बार, ठीक है। चलो इतना समय लेके तो आज तक मैंने कोई चीज एक्सप्लेन नहीं की जितना ये की है। चलो आते हैं, जरा समझते हैं इस सवाल को, देखिएगा जरा। केबीसी लगा दें, अच्छा बेटा सही है। इस क्वेश्चन को कहां गया मेरा सवाल, हाँ ये रहा। देखो इस बात को समझना, और मैं बहुत ध्यान से समझा रहा हूं, ध्यान से सुनो। मैंने कहा he easily solved the question, ठीक है, he solved easily the question. ये बहुत कॉमन पैटर्न है जो एग्जाम में आता है। मैंने कहा he carefully jumped into the pool, he jumped carefully into the pool. अब तुम हिंदी में ट्रांसलेट करोगे यार तो देखो तुम्हें क्या होगा, तुम्हें सब एक जैसे ही लगेंगे, लेकिन याद रखो, देखो क्या टेक्निक है मैं समझा देता हूं, पूरा टॉपिक तो नहीं समझा पाऊंगा। ये ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब का कॉन्सेप्ट है और एडवर्ब्स का भी है। देखो जब आपको आपका वर्ब दिखाई दे, क्या दिखाई दे? वर्ब दिखाई दे। अगर वर्ब के बाद आपके कोई प्रपोजिशन नहीं है तो उसको ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। वर्ब के बाद अगर कोई प्रपोजिशन नहीं है तो उसको ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। जब ट्रांजिटिव वर्ब लिखते हैं हम तो जो एडवर्ब होता है वो वर्ब से पहले लिखते हैं, जैसे यहां लिखा हुआ है बिफोर वर्ब लिखते हैं। He easily solve the question, ये क्या है? सही है। अगर हम एडवर्ब को वर्ब के बाद लिख देंगे he solved easily the question, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? गलत। लेकिन वहीं दूसरी ओर अगर आप देखते हैं आपके वर्ब के बाद प्रपोजिशन लगा हुआ है तो ऐसे वर्ब्स को हम इंट्रांजिटिव वर्ब्स कहते हैं। जब इंट्रांजिटिव वर्ब्स के साथ हम जो है एडवर्ब्स यूज करते हैं तो याद रखेंगे जो प्रपोजिशन होता है उससे जस्ट पहले यूज करते हैं। कहां यूज करते हैं? उस प्रपोजिशन से जस्ट पहले यूज करते हैं। तो यहां पर जो है आपका आंसर आएगा he jumped carefully into the pool, यानी इनटू से पहले केयरफुली आना चाहिए। अब देखिए यहां पर इनटू लगा हुआ है तो आपको देखिए जो बी ऑप्शन है he jumped carefully into the pool, ये क्या रहेगा आपका राइट आंसर जो है रहेगा। This is the concept of transitive and intransitive verbs. 43.7% बच्चों का जो है एकदम राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। माकरंद, प्रियंका, SKZ, BTS, Chitrole साहब, स्टूडेंट्स हब एकदम राइट आंसर जो है दे रहे हैं। आते हैं अगले सवाल पर। Next question for you guys, ये रहा। चलिए अलग पैटर्न है, पढ़ लीजिएगा फिर आंसर करिएगा। हाँ बी है क्या? अच्छा हाँ यार गलती हो गई होगी, कोई बात नहीं, सही है ना, खुश हो जाओ तुम। चलो बह गया हूंगा भावनाओं में। The real name of the authors will not be dash because they do not want to be taken too seriously. आसान है ये, डिस्पेयर का मतलब सैडनेस होता है, गम होता है, तो डिस्पेयर तो यहां आने का सवाल ही नहीं है। डिस्क्लोज और रिवील दोनों के मीनिंग एक है। पॉल का मतलब भी सैडनेस होता है, गम होता है, तो गम तो यहां पर आ नहीं सकता। डिस्क्लोज और रिवील जो है 2 और 3 जो है बी ऑप्शन हमारे राइट आंसर है। देखते हैं 85.71% बच्चों ने ये राइट आंसर दिया है। शान्या, कोमल, किम जोंग अन, सुशील और दक्षता जो है एकदम क्या दे रहे हैं, राइट आंसर दे रहे हैं, एकदम राइट बढ़िया आंसर जो है दे रहे हैं। चलिए आते हैं अगले सवाल पर, कोई भी जाएगा नहीं क्लास से। अगला सवाल देखिए जरा, आंसर करिए, 30 सेकंड ये रहे आपके पास।
ये वर्ड भी एग्जाम में बहुत बार आया है। देखो ये जो आपको दिख रहे हैं ना वर्ड्स, इसमें कुछ वर्ड्स तो गोल्डन वर्ड्स हैं एग्जाम के। पहले कॉन्टेक्स्ट समझते हैं। <coughs> कहा जा रहा है speaking during a meeting of his government's corona virus task force, the Iranian president Hassan Rouhani blamed Israel and dash that Fakhrizadeh death would not stop the country's nuclear program. अब देखो जरा ध्यान से देखो, एंड अब यहां पर बोलने की बात हो रही है, तो देखिए रिट्रेट का मतलब भी क्या होता है, बोलना होता है, दोहराना होता है। रिपीटेड का भी मतलब दोहराना होता है, रीस्टेटेड का मतलब भी दोहराना होता है, और रिकैपिटुलेटेड का मतलब भी क्या होता है, दोहराना होता है। इन सबसे पहले आप देखिए री लगा हुआ है, तो आप देखेंगे ये चारों ही ऑप्शन जो है एकदम राइट आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। These are absolutely right, all four of them. Reiterated और रिकैपिटुलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं एग्जाम के लिए। तो यहां पर एक को मैं मार्क कर रहा हूं, देखते हैं 72.41% बच्चों ने जो है एकदम राइट आंसर दिया। अमीषा, आफ्ताब, किम जोंग अन, शुभदा और अंजुश्री जो है एकदम राइट आंसर जो है वो दे रहे हैं। चलिए अगला सवाल आप लोगों के लिए ये रहा, जरा पढ़िए और सोच के आंसर करिएगा, समझाऊंगा फिर मैं आपको। वीडियो को लाइक कर दो यार, 490 बच्चे देख रहे हैं और लाइक सिर्फ 260, बड़ी नाइंसाफी है ये तो। अब देखो ये आसान सा सवाल है, आप अगर मैं कहूं ये इसमें जाओ भी ना, सवाल भी ना पढ़ो, तो आप देखो आपको कुछ चीजें दिख रही हैं, एक then दिख रहा है, एक टू दिख रहा है। टू के बाद आता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, then से पहले आती है कंपैरेटिव डिग्री। देखो कहां लिखा हुआ है फर्स्ट फॉर्म भी और कंपैरेटिव डिग्री भी, देखिए देखिए कहां ऐसा हो रहा है। अब देखिए आपको यहां पर ये गड़बड़ हो जाएगा। अब यहां पर देखो आप एक इस ऑप्शन में उलझ जाओगे, एक इस ऑप्शन में उलझ जाओगे। To saving nothing less than उड़ गया। अब देखिए too many of these environmentalist proclaim dash the planet itself, proclaim to save nothing less than. अब देखो कल मैंने आपको एक वर्ड करवाया था, अगर आपको याद है कल की क्लास में, क्लेम्ड।
करवाया था, याद है ना, कल करवाया था क्लेम्ड। तो अगर मैं क्लेम करता हूं किसी चीज को, ध्यान से सुनना, अगर मैं क्लेम करता हूं तो मैंने आपको सिखाया था पहले क्लेम तो करूंगा नहीं, बाद में क्लेम करूंगा, पहले ये काम होगा। जैसे आपको बताया था मैंने, they claimed to win, they claimed to win, तो हमें पता है कि पहले क्या होंगे, जीते होंगे, फिर क्लेम करेंगे। तो कल आपको याद होना चाहिए मैंने सिखाया था कि क्लेम शब्द के बाद कभी इन्फिनेटिव नहीं आता। तो अगर इन्फिनेटिव नहीं आता, प्रोक्लेम का भी सेम ही मीनिंग होता है एक तरीके से, घोषित करना हो गया। तो यहां पर जो सी ऑप्शन है ये गलत आंसर है, इसका राइट आंसर है ये proclaim that they are saving nothing less than the planet itself. B जो है इसका अप्रोप्रिएट आंसर है, अगर आपको कल की क्लास याद है तो। देखते हैं 60% बच्चों ने जो है एकदम राइट आंसर दिया है, बहुत बढ़िया, मुझे उम्मीद नहीं थी बट दिया है। श्रद्धा, आयुष, किम जोंग अन, माकरंद, प्रियांशी जो है एकदम राइट आंसर दे रहे हैं। चलिए अगला सवाल आप लोगों के लिए ये रहा, जरा शुरू करते हैं, जरा देखिए, पढ़िए और आंसर करिएगा। चलिए बताइए क्या पॉसिबल आंसर्स हो सकते हैं। चलिए भैया आगे बढ़ते हैं जरा एक बार। He has dash sense of words, therefore the sentence he constructs are always, sentences आएगा, he are always dash with rich meaning. अब यहां पर ये ना बढ़िया सवाल है, he has dash sense of words, जरा मुझे बताओ क्या पॉसिबल आंसर्स जो है आप लोग दे रहे हैं। प्रोफाउंड का मतलब होता है डीप, गहरी, गहरा सेंस ऑफ वर्ड्स, ठीक है। प्रेग्नेंट का जो आप मतलब जानते हैं वो मतलब बिल्कुल सही है, लेकिन प्रेग्नेंट का एक और मीनिंग भी होता है, क्या होता है? एक्सपेक्टिंग होता है, ठीक है, एक्सपेक्टेड होता है। डिस्टिंग्विश का मतलब रिस्पेक्टेड होता है। प्रेग्नेंट का मतलब भरा हुआ भी होता है, ठीक है, टू बी फिल्ड। मीनिंगफुल का मतलब आप सभी को पता है। टेरिफिक, टेम्प्टेड का मतलब होता है किसी को लालच देना, ठीक है। यहां पर इसका जो राइट आंसर है वो ए आंसर है।
He has profound sense of words, उसका जो सेंस ऑफ वर्ड्स है बहुत डीप है, वो अच्छे से जो है समझता है, अच्छे से बोलता है, और उसके जो वर्ड्स होते हैं वो क्या होते हैं, भरे हुए होते हैं गहरे मतलबों से, प्रेग्नेंट होते हैं रिच मीनिंग के साथ। तो यहां पर जो है प्रेग्नेंट आएगा, यहां पर प्रोफाउंड आएगा। ए जो है आपका राइट आंसर है, ए जो है आपका राइट आंसर है। 40.83% जो है वो राइट आंसर दे रहे हैं। देखते हैं मोनिका, रोजमेरी, दक्षता, विष्णु और मणिचंद्र याचराम ने राइट आंसर दिए हैं। चलिए आते हैं अगले सवाल पर, जरा बढ़िए और बताइए क्या पॉसिबल आंसर जो है हो सकता है। पढ़िए जरा, आपका समय जो है मैं शुरू कर रहा हूं अब। आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए एक बार। चलिए क्या कहा जा रहा है, whether it be shallow और not, commitment is the dash the bedrock of any dash loving relationship. ठीक है, अब आप देखेंगे यहां पर क्या आएगा, बताइए जरा, सॉल्व करिए एक बार क्या पॉसिबल आंसर हो सकता है। Whether it be shallow और नॉट, चाहे शैलो हो या ना हो, जो कमिटमेंट होता है वो क्या होता है, dash the bed. Commitment is the what, commitment is the expression, perfunctory, foundation, genuinely, manifestation, deep की अलार्मिंगली, ये तो नहीं हो सकता। अब इसमें और इसमें जो है जंग है, बी और सी में। अगर मैं आपको ऑप्शन दूं, आप कौन सा आंसर मार्क करोगे, बी को मार्क करोगे या सी को मार्क करोगे, बताओ जरा, अगर आपने अभी तक गलत दिया है तो। चलिए बी को मार्क करते हैं, बी इसका राइट आंसर है, ज्यादा समय नहीं लेते, आगे जाते हैं। 60.83% बच्चों ने प्रियांशी, माकरंद, प्रेम नारायण, SKZ, BTS, Priyu एकदम राइट आंसर्स दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर you, करिए जरा सॉल्व, और उसके बाद जो है हम जूम पर क्लिक करेंगे और सीधा मीटिंग में चलेंगे सारे के सारे। ये सेकंड लास्ट क्वेश्चन है।
देखिए, if you are a question करते हैं, ए हटा देना, ठीक है। If you are dash you tend to respond to stressful situation in a calm, secure, steady and dash way. अगर आप क्या हैं, आप डैश हैं, तो आप स्ट्रेसफुल सिचुएशन में कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं? Secure, calm, steady and dash way में करते हैं। बताइए जरा क्या आंसर होगा? इसका आंसर है सी, ठीक है, काम, सिक्योर, जो सी ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर है। चलिए लास्ट क्वेश्चन में आते हैं, जरा बताइएगा क्या आंसर है। ये हमने सुबह एडिटोरियल की क्लास में कई बार किया हुआ है, कई बार we have done this in editorial class, we have done it so many times, so many times. Zoom link open करना, इसको मिनिमाइज कर दो, मैं भेज रहा हूँ जूम लिंक, ठीक है, चलो आया होगा। चलिए देखिए, the dash playing of loud music, मतलब ऐसा लाउड म्यूजिक चल रहा था, लगातार चल रहा था, बिना रुके चल रहा था। तो देखिए यहां पर पीसफुल हो नहीं सकता, फैशनेबल हो नहीं सकता। एब्रप्ट का मतलब होता है रुक रुक कर चलना, लेकिन रुक रुक कर चल रहा होता तो दिक्कत क्या थी? इनसेसेंट, आपको याद है मैंने करवाया था रेनफॉल के लिए कि जो चीज लगातार होती रहे। The incessant playing of loud music has led the angry residents of this vicinity to file a police complaint and move court against the organizers lack of क्या, lack of consideration for the, ये जो है आपका क्या है, राइट आंसर है। C is the right answer for all of you. 44.17% बच्चे जो है इसका राइट आंसर जो है दे रहे हैं। पूनम, राघवेंद्र, रेशमी जो है, चंद्र प्रकाश, शुभदा और मोनिका जो है वो एकदम जो है राइट आंसर जो है इसका दे रहे हैं। जरा हम एक बार टोटल लीडर बोर्ड देख लेते हैं। राहुल जो है सबसे आगे है, बहुत बढ़िया कर रहा है ये बच्चा, इसका नाम आता ही है ऑलमोस्ट। ललित, शुभम बहुत अच्छा कर रहा है, भरत है, एग्रीकोज भी बहुत अच्छा करता है, कृष्णा, सुशांत, दक्षिता, ये सारे ही बच्चे, अलेख्या बहुत अच्छा है, ये सारे ही बच्चे वो बच्चे हैं जो कंसिस्टेंटली जो है जुड़े हुए हैं। प्रियांशी हो गई, चित्रोले साहब हो गए, मोनिका, शान्या, गुरु हो गया, रेशमी, आदित्य पटेल, ये सब जो हैं। तो आप जो बच्चे नए हैं उनके लिए मैसेज है कि अगर आप कंसिस्टेंट रहते हैं तो आप जो है बहुत बढ़िया करते हैं एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, अभी क्लास जो है हम अपना रैप कर रहे हैं। आप सारे जो है उस जूम लिंक पर क्लिक करिए, मैं चाहता हूं कि आप मुझे वहां पर मिलें ऑन the other side, ठीक है। मुझे लगना चाहिए मेरे बच्चे वहां पर अवेलेबल हैं। फटाफट से एक बार ज्वाइन करिए और अगर कोई बढ़िया से प्यारे से सवाल हो तो पूछिएगा जरूर जरूर।